कोरोना वाइरस की दवा का एलान कर दुनिया भर में हलचल मचाने वाले योग गुरु बाबा रामदयों की मुश्कीले बढ़ती जा रही है राजस्थान में ऐसी किसी दवा के क्लिनिकल ट्रायल को सीरे से खारिच करने वाले चिकित्सा मंती रगो शर्मा के बाद अब निम्स यूनिवर्सिटी के मालिक और चेर्मेन बीएस तोमर भी पलट गए हैं तोमर ने गुरुवार को दिये अपने बयान में साफ कहा है कि उनके अस्पतालों में कोरोना की दवा का कोई क्लिनिकल ट्रायल हुआ ही नहीं है उधर रजस्तान सरकार ने अपने चिकित्सा अधिकारियों से कहा है कि पतंजली की कोरो नील दवा प्रदेश में बिकनी नहीं चाहिए आखिर क्या है पूरा मामला और क्या कहा नीम्स यूनिवर्सिटी के मालिक ने जाननी के लिए देखे पलिटोक्स की इस खास रिकोट को ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्ड और आप देख रहे हैं पॉलिटोक्स राजनीती का कच्चा चिठ्था नेम्स का बाबा रामदेओ के साथ दवा बनाने में कोई सयोग नहीं था बता दे, पियस तॉमर का यह बयान, गुरवार को उनके खिलब जैपूर के गांधिनगर ठाने में दर्च केस में आया है कोरोना वाइरस संक्रमन के इलाज की दवा के दावे को लेकर पतंजली आयूरवेद हरिद्वार और निम्स यूनिवर्सिटी के मालिक तॉमर के खिलाब यहां दर्ज केस में कोरोना वाइरस के इलाज के नाम पर जनतर को गुम्रा करने के आरोप लगाए गए थे इससे पहले रहजस्तान के चिकित्सा मंती रगुशर्मा कोरोना की दवा के नाम पर लोगों को गुम्रा करने की बात कहते हुए बाबा रामदेव के खिलाब कानूनी कारवाई की बात भी कह चुके है इस पूरे मामले में हैरत की बात यह है कि 20 माई को निम्स विश्वे विध्याले ने CTRI से औशदियों के इम्मिनिटी टेस्टिंग के लिए इजाजत ली थी 23 माई को ही ट्राइल शुरू किया गया और 23 जुन को योग गुरु बाबा रामदेव के साथ मिलकर एक माईने के अंदर ही लोगों के सामने दवा पेश कर दी गई निम्स के चेर्मेन का कहना है कि हमारी फाइंडिंग अभी दो दिन पहले ही आई थी मगर योग गुरु रामदेव ने दवा कैसे बनाई हैं वह वही बता सकते हैं मैं इस बारे में कुछ नहीं जानता हूँ कोरोना वाइरस जैसी महामारी को मात देने वाली वैक्सिन बनाने का दावा करने के बाद आयुश मंत्राले ने पतंजिली की दवाई कोरोनील पर रोक लगा दी है और टेस्ट सेंपल लैसेंस आदी को लेकर पूरी जनकरी मांगी थी पतंजिली ने जवाब में बताया कि इस दवा को कोरोना वाइरस से पीडित किसी गंबिर मरीज पर टेस्ट नहीं किया गया है कम लक्षन वाले मरीजों पर टेस्ट किया गया था आयुश मंत्राले ने पतंजिली की और से दाखिल रिसर्च पेपर के अनुसार कोरोनील का क्लिनिकल टेस्ट 120 ऐसे मरीजों पर किया गया है जिन में कोरोना वाइरस के लक्षन काफी कम थे इन मरीजों की उम्र 15 से 80 साल के बीच थी और इसमें पुरुष तता मैला दोनों वर्क के लोग शामिल किये गये थे ट्राइल के दोरान इन सभी को इसके बारे में बताय गया था और उनकी सामती ली गई थी इसके पूरे ट्राइल में दो महीने का वक्त लगा जाहीर है कोरोना का शत्प्रतिशत इलाज करने वाली दवा कोरोनील के दावे को लेकर पतंजिली की मुश्किले बढ़ गई है एक तरफ राजस्तान सरकार ने बाबा रामदेव पर केस दर्ज कराने की बात कई है तो वहीं उत्राखंड सरकार ने भी पतंजिली को नोटिस बेजा है उत्राखंड आयूरवेद विभाग ने नोटिस जारी करके पूचा है की दवा लॉंचिंग करने की परमिशन कहां से मिली उत्राखंड आयूरवेद विभाग की लाइसेसिंग ओफिसर का कहना है की पतंजिली के एप्लिकेशन पर हमने लाइसेंस जारी किया इस एप्लिकेशन में कई भी कोरोना वाइरस का जिक्र नहीं था इसमें कहा गया था कि हम इमिनिटी बढ़ाने, कफ और बुखार की दवा बनाने का लाइसेंस ले रहे हैं विबाग की और से पतंजिली को नूटीज भेजा गया है पॉलिटोक्स बेरो दिल्ली